.5 question number 6 इसका last question है express the following matrix कुछ matrix दे रखी है as a sum sum करना है जोड करना है of a symmetric एक तो symmetric का और a square symmetric symmetric और square symmetric का हमें जोड करना है तो मैं इसका एक पार्ट करवा देता हूं उसके कुछ और पार्ट दे रखे हैं वो खुद try करना अगर आपको ना समझ में आए या फिर आपको इससे ना हो तो comment करके बता देना जैसे फेस्ट पार्ट है थ्री प्लस में इसको हम मान लेते है लेट ये वाड़ी जो matrix है उसको हम लेट मान लेते हैं ये A matrix है A matrix is equal to 3-4, 1 और –1 और अगर इसका transpose निकाड़ों तो इसका transpose क्या हो जाएगा ये वाड़ा जो है ये रोकोलों में बदल जाएगी 3-4, 1-1 तो ये हमने इसका क्या कर लिया, transpose निकाड़ दिया अब मारे पास एक formula होता है We know that हम ये जानते हैं ये जानते हैं कि अगर A जो है वो A मैट्रिक्स जो हमने माननी है वो A किसके ब़रबर होगी हाफ ओफ A पलस में A के transpose अगर हम symmetric का आफ करदें जो symmetric इसका और इसका जोड करके जो symmetric 번혜़ गी उसका आफ करदें और पलस में हाफ ओफ किसका करदें A माइनस में A transpose symmetric ये तो होती है symmetric और यह होती है स्कूश मेट्रिक इन दोनों का हाफ करके जोड़ें तो वह ए मैट्रिक्स बनेगी तो यहां पे वेहर यहां पे हम कह सकते हैं कि हाफ ओफ ए पलस में एका ट्रांस्पोर्ट जो है इज ए यह वाड़ा तो क्या है कि स्कूश मेट्रिक है और एंड वन बाइटू ए माइनस में एका ट्रांस्पोर्ट जो है इज स्कूश मेट्रिक यह क्या है कि स्कूश मेट्रिक है तो हम क्या कह सकते हैं यह वाड़ा जो है एक तो जो है हाफ ओफ ओफ ए पलस में एका ट्रांस्पोर्ट जो हो तो है स्कूश मेट्रिक है तो देखते हैं आग इसको सोल कर करें तो ए प्लस में ए का ट्रांस्पोज करें क्या यह सिमेट्रिक है यह हमसोल करते हैं तो ए की वैल्यू है 3-4 1-1 और प्लस करना है ए का ट्रांस्पोज 3-4 1-1 अब इसको इसमें एड़ करें 3 और 3 कितना हो जाएगा 6 यह मैनस 4 और यह क्या मैनस 4 और 1 इसमें एड़ करेंगे तो मैनस 3 यहाँ से 1 और यह मैनस 3 और यह वड़ा minus 1 और minus 1 minus 2 तो यह और जाएगा हमारे पास अब इसके बाद अगर हम इसका transpose गरें a modifications है six minus three minus three minus two इसका अगर हम response करें तो यह जाएगा six ये वाड़ा minus three यहाँ ये वाड़ी रो इस को लम में बदल जाएगी है minus three and minus two ये बन जाएगा तो क्या ये हमारे पास A पलस में A ट्रांस्फोज गे बरबर है हाँ ये इसके ही बरबर है तो हम इसको कह सकते हैं कि ये वाड़ा जो है ये वाड़ा जो है अब हम कह सकते हैं हाफ सिमेट्रिक जो पार्ट है ये वाड़ा जो part हमारे पास symmetric है symmetric part symmetric जो part है कि half of a plus में a का transpose ये जो मुने निकाड़ा है a plus में a का transpose is equal to में ये आजएगा हमारे पास one by two ये वाड़ा जो हमारे पास आया है six minus three minus three two six minus three minus three two ये आगया है is equal to में half इसके साथ multiply कर देते हैं six by two minus three by two और minus three by two और two by two ये आजएगा हमारे पास उसके बाद देखो अब हमारे पास जो दूसरा part है again इसको solve करते हैं कि a minus में a का transpose जो है उसको solve करते हैं एक ही जगे value है three minus four one minus one और minus a का transpose आपने निकाड़ा था कि three minus four one और minus one अब इसको solve करें तो देखो three और three में से यहाँ पे three minus three यह minus four और यह minus one यह minus one और यह minus minus यह minus और यह minus का four है यह minus one और यह minus one और यह minus one एक minus बाहर वाड़ा लिया हमने three minus three zero यह minus five यह क्या हो जाएगा one और यह plus plus का sign हो जाएगा क्योंकि minus minus plus यह one minus का और यह क्या हो जाएगा plus का one अब इसको solve करें यह zero जाएगा तो zero minus five five zero तो यह आजाएगा तो मारे पास यह वाड़ी value किसकी है a minus a के transpose गी तो a minus a का transpose का अगर transpose करें तो अगर हम zero minus five five zero का transpose करें तो इसका अगर हम transpose करें a minus a के transpose का अगर transpose की हमने तो क्या आजाएगा यह बारा जो है zero minus five और यह change हो के यहाँ पे आजाएगा zero minus five five zero तो यह आगया अगर इसमें से minus मैं common निकार दें तो zero minus five five zero यह प्लस का हो जाएगा तो यह किसके बराबर आ गया a minus a के transpose का transpose किसके बराबर हो गया negative of a minus a के transpose के बराबर तो यह कैसा पार्ट था हमारे पास skew symmetric part था तो अगर हमारे पास तो skew symmetric part तो skew symmetric part के लिए क्या था कि half of a minus a का transpose half of a minus a का transpose किसके बराबर होगा यहाँ से हमारे पास half की multiply कर देते हैं इसके साथ है तो यहां से यहां है हमारे पास zero minus five five by two और zero यहां गया हमारे पास कि zero minus five और five by two zero तो half क्या हो जाएगा इसके अंदर multiply तो zero के साथ तो कोई फरक नहीं पड़ेगा minus five by two और sorry five by two बाद में अब आएगा यहां पर five by two और यह जीरो तो यहां गया हमारे पास तो then हमारे पास last answer क्या जाएगा अब हमारे पास दोनों पार्ट बन चुके हैं तो दोनों पार्ट बनने के बाद a matrix is equal to में क्या जाएगा सम किसका था सम था एक तो symmetric part का plus में सुक्यू symmetric part का तो symmetric part तो मारे पास क्या आया था इससे पहले हमने यह soul किया था यह आया था six को इसको cancel कर दें तो three और यह two उन जा two तो यह part आया था कि three minus three by two और minus three by two और one plus यह वड़ा part आया है zero minus five by two और five by two और zero तो यह मारे पास part आ गया a का जो अगर हम सम करें symmetric और square symmetric part वो किसके बराबर आएगा a के बराबर आएगा तो यह था इसका question number six का first part और बाकी जो part हम आप खुद dry करें देखे अगर यह इसको इसमें add करें थरी आजेगा यहां से आग्ये बाड़ा जो है मैं आपको थोड़ा सा बत समझा रहा हूँ बाकी यहां तक question complete हो चुका है 3 को इसमे add करें तो 3 अगर यहां पर minus 3 by 2 और minus 5 by 2 अगर add करें तो 2 lsm लेके minus 3 और minus 5 तो कितना आजाएगा minus 8 को 4 2 से divide करेंगे तो minus 4 इसको और इसको solve करेंगे तो देखो 2 lsm 5 में से 3 गए तो कितना बज़ेगा 2 by 2 1 आजेगा अब यहां पर यह 1 है तो देखो मारे पास जो A matrix थी A matrix और यह वाड़ी जो चीज है वो क्या वो दुनों बरबरा रही हैं यह में बताना था तो यह दुनों क्या है मारे पास I think देखो एक यहां पर पिछ्चे से गलती होगी थी देखो यहां पर एगर एक 6, minus 3, minus 3 और minus 2 था तो यहां पर आके हमने plus का ले लिया है तो यह यहां पर minus था और यह minus था तो इस minus के खाण यह क्या था minus का 1 था तो माइनस वन था तो यहां माइनस वन आ जाएगा तो यह वाड़ा जो है हमारे पास जब A का स्मेट्रिक और स्क्यू स्मेट्रिक पार्ट का जब एड़ करते हैं तो वो A के ही बराबर आता है जैसे यह मेट्रिक्स हमारे पास है यहां पे हम लेके चले थे इस वड़े पार्ट में कि 3-4, 1 और-1 तो यह इसी के बराबर आता है जब symmetric और square symmetric part को जब add करते हैं तो वो A के ही बराबर होता है ऐसे ही आपके इसके सभी parts को try करना है जैसे इसको इंदर solution कहां से start होगा एक यह formula है कि A is equal to में half of symmetric part plus में half of के इसकों सा square symmetric part यह वड़ा दो है symmetric और यह है square symmetric part पहले A into A का transpose करते हैं और उसको देखते हैं कि यह symmetric के बराबर है या नहीं फिर उसके बाद यहां से हम solve करते हैं कि symmetric part बनाते हैं half of किसके बराबर था इसके बराबर था तो half और यह जो आया था उसके बाद half इसमें multiply प्रिपलाई फिर उसके बाद स्क्यू स्क्यू स्मेट्रिक पार्ट A into A minus A का transpose यह करेंगे इसको solve करने के बाद यह आ गया तो इसका transpose हमने किया तो क्या यह दुन आपस में बरबर थे यह देखना था symmetric part में minus को मना रहाए गया तो यह देखें हम तो यह minus को मना रहा है तो इसके बाद यह symmetric part skews symmetric part पूरू हो गया अब यहाँ पर यह बड़ा one by two part लेकर यह पूरू हो गया उसके बाद A is equal to a symmetric part plus skews symmetric part का जोड होता है उसको यहाँ तक लिक के छोड़ना होता है वैसे ही क्या आजएगा check कर सकते हैं इस कांसर इसके बराबर आता है और अगर कोई part आपको समझ में ना आया हो यह third chapter में कोई problem रह गी हो आज यह third chapter complete हो चुका है आपका और next अब अगे शुरुआत करते हैं fourth chapter की और इस third chapter में अगर आपकी कोई भी problem रह गई है तो आप मुझे comment करके उस problem के बारे में लिख सकते हो या फिर मेरे whatsapp नमबर पे message होड़ सकते हो वही मैं part आपको जरूर कराऊंगा और जरूर आप मुझे comment जरूर करना और मेरे channel को subscribe जरूर कीजिए धन्यवाद